Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे what happened to local schools, report of William Adam. कौन है William Adam और Local Schools पे क्यों आए, वो सारी चीजें मैं आपको समझाता हूं। पिछले वीडियो में हमने क्या डिस्कस किया था? पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि किस तरह से एक मॉरल एजुकेशन के लिए भी डिमांड उठने लगी, और उससे पहले जो चैप्टर के मेन टॉपिक्स चल रहे थे तो उसमें मैंने आपको बताया था कि वुड्स डिस्पैच जो इशू किया जाता है, ठीक है, किसके नाम के पीछे वुड्स डिस्पैच इशू किया गया था वो कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे। तो अब देखिए वुड्स डिस्पैच में मैंने आपको एक प्रोविजन क्या बताया था कि attempts were made to improve the school education, ठीक है, स्कूल लेवल पे जो एजुकेशन था उसे चेंज करने के लिए कुछ अटेम्प्ट्स लिए गए थे, ये बताया गया था वुड्स डिस्पैच में, ठीक है। तो अब देखो जब स्कूल लेवल पे आपको क्या करना है, चेंजेस लाना है एजुकेशन सिस्टम में, तो उसके लिए क्या होगा, पहले आपको एक तरह से एनालाइज करना पड़ेगा, चीजों को देखना पड़ेगा कि कहां बदलाव लाया जा सकता है, ठीक है। तो आ, जैसे एक इंट्रोडक्टरी पार्ट जो है इस टॉपिक का, तो उसमें हम देखते हैं कि स्कूल्स जो है, तो आप इमेजिन करो कि स्कूल्स प्री ब्रिटिश टाइम में कैसी थी और ड्यूरिंग ब्रिटिश टाइम में क्या चेंजेस लाए गए, ठीक है। जो वुड्स डिस्पैच इशू किया गया था उसमें क्या था कि ब्रिटिश टाइम पीरियड में जो भी स्कूल्स हैं, ठीक है, प्राइमरी लेवल पे जो स्कूल्स हैं उनमें चेंजेस लाया जाए। हायर एजुकेशन के लिए तो उन्होंने यूनिवर्सिटीज वगैरह स्टैब्लिश करी दी थी, यूनिवर्सिटी एजुकेशन सिस्टम ले आए थे, ठीक है, कॉलेजेस वगैरह ले आए थे। अब लेकिन ब्रिटिश कॉलोनियल ऑफिशियल्स का ध्यान किस तरफ गया है, स्कूल्स के तरफ। तो आप दो मिनट के लिए इमेजिन करो कि प्री ब्रिटिश टाइम में और ब्रिटिश टाइम में, ठीक है, दोनों टाइम पीरियड में स्कूल्स कैसे थे, ठीक। तो प्री ब्रिटिश टाइम में देखो मैं आपको एक आइडिया देता हूं, रफ आइडिया, गुरुकुल सिस्टम चलता था। आज होता है क्या गुरुकुल सिस्टम? नहीं। तो वो गुरुकुल सिस्टम खत्म कहां हो गया? ब्रिटिश टाइम में। ब्रिटिश टाइम में उस गुरुकुल सिस्टम को खत्म कर दिया गया। अलग पाठशाला सिस्टम चलता था, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे ऑब्जर्वेशन हैं जो हमें देखना होंगे कि प्री ब्रिटिश टाइम में कैसे स्कूल थे। अब हमें कैसे पता चलेगा प्री ब्रिटिश टाइम में कैसे स्कूल थे? क्यों? क्योंकि वो टाइम तो निकल गया अब। लेकिन उस टाइम पे जो स्टडी की गई होगी, जो सर्वेस किए गए होंगे, पता किया गया होगा कि हाँ ऐसे स्कूल चलते थे, वो आज हमारी मदद करने वाले हैं, ठीक है। तो report of William Adam, William Adam कौन है समझाता हूं मैं। एक स्कॉटिश मिशनरी, ठीक है, स्कॉटलैंड के एक मिशनरी थे जो अपने एजेंडा के साथ में इंडिया में आए थे। जब वो क्या होते हैं, बंगाल के डिस्ट्रिक्ट को टूर कर रहे होते हैं, तो उस समय पे कंपनी ऑफिशियल्स उन्हें एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देते हैं। कंपनी कंपनी ऑफिशियल्स उन्हें क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं, ठीक है, तो he tour the district of Bengal and Bihar, Bengal Bihar के डिस्ट्रिक्ट घूमते हैं वो, and he gave a report to the report on the progress of education in vernacular schools, ठीक है। कंपनी कंपनी ऑफिशियल्स जो है, तो कंपनी ऑफिशियल्स विलियम एडम्स को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं कि विलियम एडम्स को क्या करना है, पता करना है कि जो वर्नाकुलर स्कूल्स हैं, वर्नाकुलर क्या होता है समझो, वर्नाकुलर मतलब होता है लोकल लैंग्वेजेस, ठीक है। तो वर्नाकुलर लैंग्वेजेस में क्या होता है कि जो वर्नाकुलर स्कूल्स थे, तो आप देखोगे महाराष्ट्र में मराठी लैंग्वेज में पढ़ाया जा रहा था वहां की एक स्कूल में, पाठशाला में, ठीक है। फिर आप साउथ इंडिया में चले जाओगे, तमिलनाडु में तमिल लैंग्वेज में पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। आंध्र प्रदेश में तेलुगु में पढ़ाया जा रहा है। तो ये अलग-अलग लोकल लैंग्वेज जो वहां की वर्नाकुलर लैंग्वेजेस है उनमें ही लोगों को, बच्चों को पढ़ाया जाता था, ठीक। तो William Adam को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है कि विलियम, William Adam को क्या करना है, ठीक है। एक स्कॉटिश मिशनरी थे ये, स्कॉटलैंड इंग्लैंड से आए थे, ठीक। अब क्या होता है, William Adam यहाँ पे, मतलब ये क्लियर फोटो यही मिला है जो मिला है William Adam का, ठीक है। तो William Adam इंडिया में आने के बाद में क्या करते हैं, अ, तो वो जब अपना टूर पे थे बंगाल बिहार के डिस्ट्रिक्ट पे, तो उन्हें रिस्पॉन्सिबिलिटी दी। फिर वो एक रिपोर्ट तैयार करते हैं, ठीक है। और उस रिपोर्ट में क्या करते हैं, he gave the report on the progress of education in vernacular schools. उन्होंने पूरा एनालाइज करके दिया कि वर्नाकुलर स्कूल्स का अभी क्या स्टेटस है, हम क्या चेंजेस ला सकते हैं, इस तरह से उन्होंने सारी चीजें बताई। देखो तो the report produced is interesting, ठीक है। जो William Adam ने जो रिपोर्ट दी तो वो रिपोर्ट बहुत इंटरेस्टिंग थी, ठीक। क्या था उस रिपोर्ट में देखिए, तो there were over 1 lakh pathshalas in Bengal and Bihar, ठीक। पहले पाठशाला सिस्टम होता था। पाठशाला सिस्टम क्या है, तो आप बोलोगे कि शाहिद कपूर की मूवी है पाठशाला, तो वो तो है ही, ठीक है, बहुत ज्ञान है आपको। लेकिन उसके अलावा जो पहले जो एजुकेशन सिस्टम था उसे पाठशाला एजुकेशन, एजुकेशन सिस्टम कहा जाता था, जहां पे क्या होता था कि आ, एक गुरु के पास में कम से कम 20 बच्चे रहते थे, बस मैक्सिमम 20 बच्चे, ठीक है, मिनिमम नहीं, मैक्सिमम, अ, 20 बच्चे रहते थे। और इस तरह से क्या है कि 1 लाख पाठशाला थी बंगाल और बिहार में, तो बहुत सारी पाठशाला है, एक दो पाठशाला नहीं, बहुत सारी पाठशाला है। तो लगभग लगभग क्या होता था कि 20 लाख स्टूडेंट्स पढ़ रहे थे उस समय पे, जिस समय पे William Adam ने अपनी, अ, रिपोर्ट तैयार की है, ठीक है। अब these institutions were set up by wealthy people और the local community, at times they were started by a teacher guru, ठीक है। तो अब ये स्कूल्स ऐसा नहीं कि जैसे आज हम देखते हैं, आज कॉर्पोरेट स्कूल्स होते हैं, बड़े-बड़े स्कूल में बिजनेसमैन पैसा लगाते हैं, स्कूल खड़ा कर देते हैं, स्कूल चला रहे हैं और स्कूल से क्या कर रहे हैं, खूब पैसा कमा रहे हैं। तो पहले ऐसा कुछ नहीं होता था। पहले जो इंस्टीट्यूशंस थे तो वो भी वेल्दी पीपल के द्वारा लगाए जाते थे, लेकिन वो चैरिटी के उससे कि हमने एक स्कूल खोल दिया, बच्चे इसमें पढ़ेंगे, ठीक है, एक गुरु को लगा दिया है, एक टीचर को अपॉइंट कर दिया और टीचर बच्चों को पढ़ाएगा, ठीक। तो इस तरह से क्या होता है कि वेल्दी पीपल जो थे तो उनके द्वारा स्कूल चलाए जा रहे थे, और दी लोकल कम्युनिटी, या फिर लोकल कम्युनिटी, अब यहाँ के सारे इस गांव के लोगों ने तय किया कि हमारे बच्चे बड़े हो रहे हैं, इनको पढ़ाना है, पढ़ाने के लिए स्कूल में डाल दिया जाएगा, तो एक स्कूल स्टार्ट कर दिया। या फिर कोई एक टीचर था जिसे नॉलेज था, तो वो गुरु क्या करते थे, खुद ही एक स्कूल स्टार्ट कर देते, एक पाठशाला स्टार्ट कर देते, ठीक है। तो स्कूल और पाठशाला में एक डिफरेंस आ गया, ठीक, ये हो गया। उसके बाद में क्या है, this system of education was flexible, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है।
क्या था कि जो पाठशाला में जिस तरह से पढ़ाया जाता था, जैसे आज आपके स्कूल में क्या है, सुबह उठना है, ठीक, पता है कि इस टाइम पे स्कूल पहुंचना है, तो मतलब आप बोलोगे कि हाँ ये तो अच्छा है, डिसिप्लिन आता है, तो बिल्कुल मान रहे डिसिप्लिन आ रहा है, लेकिन वहां पे फ्लेक्सिबिलिटी किस हिसाब से थी वो देखना। वहां पे क्या था कि ऐसा एकदम स्ट्रिक्ट नहीं था कि बच्चे अगर सॉक्स पहन के नहीं आए, मैचिंग सॉक्स नहीं पहन के आए, स्कूल यूनिफॉर्म वाले सॉक्स, तो घर भगा देते हैं। हमारे स्कूल में तो भगा देते थे, ठीक है, लेकिन पाठशाला में ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है। There were no fixed fee. सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि ऐसा भी नहीं है कि इतनी पैसे देना ही देना है, इससे कम फीस नहीं होगी आपकी, फीस तो इतनी देना है। तो there were no fixed fee, no printed books, कोई प्रिंटेड बुक्स भी नहीं थी। प्रिंटेड बुक्स मतलब क्या है कि जैसे आज देखते हैं आप नया सेशन स्टार्ट होता है, नई नई किताबें लाते हैं, किस किस को आ, किताबों की खुशबू बहुत अच्छी लगती है, बताना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो वो आ, क्या होता है, फिक्स्ड फी होती थी पहले, पहले फिक्स्ड फी नहीं होती थी आज की तरह, ठीक है। कोई प्रिंटेड बुक्स नहीं होती थी, ओरली पढ़ाया जाता था, अधिकतर चीजें जो होते थे तो टीचर ओरली सब कुछ समझा देते थे। फिर क्या है, नो सेपरेट स्कूल बिल्डिंग, ठीक है, स्कूल बिल्डिंग्स भी सेपरेट नहीं होती थी। मतलब जैसे आज आप देखते हो ना कि हायर सेकेंडरी, सेकेंडरी, प्राइमरी, तो सबकी अलग अलग स्कूल बिल्डिंग्स बना दिए, यहाँ अलग का स्टाफ रूम है, यहाँ एक अलग स्टाफ रूम है, यहाँ एक अलग स्टाफ रूम है, तो ऐसा कुछ सेपरेशन नहीं होता था, ठीक है। नो बेंचेस और चेयर्स, कोई बेंच चेयर नहीं, सीधे सब नीचे क्या एक चटाई बिछा दी जाती थी, एक मैट बिछा दी जाती थी, उस पर बैठो, ठीक है। नो ब्लैक बोर्ड, सबसे इंटरेस्टिंग चीज, कोई ब्लैक बोर्ड नहीं होता, तो टीचर कहीं भी खड़ा हो जाता था, कहीं भी पढ़ा देता था, जहां टीचर खड़ा हो जाएगा वहां से क्लास चालू हो जाएगी, ठीक है। फिर क्या होता था, no system of separate classes. एक और इंटरेस्टिंग चीज, जो बच्चा फर्स्ट क्लास में वो जो बच्चा टेंथ क्लास में, मतलब ग्रेड के हिसाब से सारे बच्चे एक ही साथ बैठ के पढ़ते थे, कोई सेपरेट क्लास नहीं होते थे। No roll call registers, no annual examinations, इसमें सबसे ज्यादा इंटरेस्ट आएगा आपको, no annual examination and no regular time table. तो अब देखो इस सेंस में कहा गया है कि बहुत फ्लेक्सिबल एजुकेशन सिस्टम था ड्यूरिंग प्री ब्रिटिश टाइम, ठीक है, जो पाठशाला में पढ़ाया जाता था, तो ना एग्जाम रोल मतलब रोल नंबर वाला कोई सिस्टम था कि अटेंडेंस लग रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है, जिससे आना है आएगा, जिसे नहीं आना नहीं आएगा। इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि कोई एग्जाम भी नहीं होती थी, आप पढ़ रहे हो पढ़ रहे हो पढ़ते रहोगे पढ़ते रहोगे और बड़े हो जाओगे, शादी कर देंगे, आपकी बात खत्म, ठीक है। तो उस तरह से कोई एग्जाम भी नहीं होती थी। अब आप बोलोगे कि लेकिन ये एजुकेशन सिस्टम था कैसा, तो फिर यहाँ पे बेसिकली फोकस किया जाता था लेसन्स ऑफ लाइफ को सिखाने में, ठीक है। तो आपको जीवन जीने के तरीके सिखाए जाते थे, बजाय उसके कि आपको फॉर्मूले रटाए जा रहे हैं, सारी चीजें कराई जा रही है। तो मतलब देखो अपने उसके ये जो सिस्टम है तो इसके अपने अपने आप में कुछ ड्रॉबैक्स है, कुछ पॉजिटिव साइड है, कुछ नेगेटिव साइड है, ठीक। हम अभी उस डिबेट में नहीं जाते, लेकिन अभी हम ये देखते हैं कि William Adam की रिपोर्ट के हिसाब से इस तरह का एजुकेशन सिस्टम था। इंटरेस्टिंग चीज क्या है, जैसे यहाँ पे फिक्स्ड फी नहीं थी ना, तो फिर काम कैसे चलता था, पैसे कैसे लेते थे, क्या होता था, तो ये समझो। Fee depended on the income of parents. Parents के पास जितना पैसा होगा उस हिसाब से फी दी जाएगी। पेरेंट्स के पास पैसा नहीं तो उनके बच्चे को फ्री में पढ़ा देंगे, पेरेंट्स के पास बहुत पैसा है तो उस इंसान से बहुत सारा पैसा लेंगे फी के रूप में। आ गया ना समझ में? तो बहुत फ्लेक्सिबल, और इससे क्या हो रहा है कि सोसाइटी में आप इक्वलिटी ला रहे हो, जिसके पास ज्यादा है उससे लेके आपने बांट दिया।
तो fee depended on the income of parents, ठीक है। Teaching was oral and gurus decided what to teach. अब ओरली पढ़ाया जाता था सब कुछ, टीचिंग वाज ओरल, ठीक है, तो ओरली सब कुछ पढ़ाया जाता था। मैंने बताया ब्लैक बोर्ड तो होता नहीं था, सब कुछ ओरल चलता था, ठीक है। And the gurus decided what to teach. और ऐसा भी नहीं है कि आपको पता है कि हाँ इस क्लास में मैथ्स के टीचर आए तो संस्कृत नहीं पढ़ाएंगे आपको, लेकिन वहां टीचर की जो इच्छा हुई है, आज संस्कृत पढ़ा दिया, कल मैथ्स पढ़ा दिया, टीचर की जो इच्छा होगी टीचर उस हिसाब से पढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो teaching was oral and the gurus decided what to teach, क्या पढ़ाना ये गुरु डिसाइड करते थे। Students were not separated out into different classes, ये भी एक चीज जो मैंने आपको बताई, अलग-अलग क्लास में नहीं, सारे बच्चे एक साथ ही, अ, जो टीचर्स होते तो पर्सनली जा जाके क्या करते थे, इंटरेक्ट करते थे हर बच्चे से, ग्रुप ऑफ, अ, चिल्ड्रन से। तो जैसे क्या हो रहा है कि पांच बच्चे एक ही उम्र के हैं तो उनको बिठाएंगे सभी को साथ में, तो टीचर ने उनसे एक साथ बात कर ली, ठीक है, फिर पांच बच्चे एक उम्र के हैं तो उनसे एक साथ बात कर ली। तो इस तरह से कोई सेपरेट क्लासेस नहीं होते थे, एक ही साथ खुले पेड़ के नीचे सारे लोग बैठ जाते थे, ठीक है। तो जैसे आप यहाँ पे देखो तो ये टीचर है, गुरु, ठीक है। आपके NCERT की फोटो अगर क्लियर नहीं हो रही तो देखना, अब ये बच्चे बैठे हैं तो यहाँ पे छोटा बच्चा भी है, बड़े, थोड़े बड़े बच्चे भी हैं, ठीक है, मीडियम साइज वाले बच्चे भी हैं, तो सभी तरह के बच्चे हैं, ठीक। अब आगे क्या है तो देखो, Adam discovered, Adam discovered that this flexible system was suited to the local needs. अब देखो ये, अ, ये जो सिस्टम देखा हमने, तो इस सिस्टम में क्या देखने को मिल रहा है कि सब कुछ बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबल है। अब ये जो फ्लेक्सिबिलिटी है तो एडम स्मिथ, अ, सॉरी एडम, अ, कौन थे, William Adam, Adam Smith कह रहा हूं मैं, ठीक है। तो William Adam क्या बोलते हैं, William Adam बोलते हैं कि लोकल नीड्स को सूट करता है ये फ्लेक्सिबल सिस्टम। अब आप बोलोगे लोकल नीड्स को कैसे सूट करता है ये बताइए, तो लोकल नीड्स को ऐसे सूट करता है। देखिए क्या होता था कि लोकली अगर हार्वेस्ट है, ठीक है, हार्वेस्ट है मतलब क्या है कि आपकी फसल पक गई है, अब हार्वेस्ट सीजन है, हार्वेस्टिंग सीजन है, तो उस टाइम पे क्या होगा, फसलें कटेगी। अब जब फसलें कटना है तो वो जो बच्चे हैं वो उन्हें खेत में काम रहेगा और गुरु को भी अपनी फसल काटना रहेगी, टीचर को भी अपनी फसल काटना रहेगी। तो क्या उन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि चलो भैया अभी फसल काट के सब आएंगे जब तक स्कूलों की छुट्टी है, ठीक है। अब मान लो क्या किसी दिन बारिश बहुत ज्यादा हो रही है, तो आज ऐसा होता है कि आपके स्कूल में कहीं कहीं हो जाता है कि स्कूल की छुट्टी हो जाती है, लेकिन यूजुअली क्या होता है अलग अलग एरिया से सब आते हैं तो सब अपने अपने हिसाब से आ जाते हैं। लेकिन अब क्योंकि सब एक ही कम्युनिटी की एक ही लोकल एरिया के रहते थे तो उसके चलते लोग क्या करते थे, बहुत फ्लेक्सिबिलिटी के साथ जीते थे। पैसा अभी नहीं है बाद में दे देना, ठीक है, हार्वेस्ट सीजन है, अभी खेतों में काम है, काम चल रहा है, तो स्कूल एक साथ छुट्टी कर दी जाती थी। तो ये क्या है, ये जो एडम, William Adam ने जो डिस्कवर किया तो वो एकदम सही डिस्कवर किया कि this system of, this flexible system of education in pre British time under the Pathshala system, ठीक है, was suited to the local needs. तो ये बहुत हद तक लोकल नीड्स को क्या करता था, आपकी सूट करता था। आ गया समझ में? तो ये सारा सब कुछ इंपॉर्टेंट जो था हमने देखा कि what happened to schools, report of William Adam. अब देखो अब आप बोलोगे कि स्कूल्स को हुआ क्या, ये तो जैसी थी वैसी हमने अब रिपोर्ट ही पढ़ी है अभी तो बस। अब हम आगे वही पढ़ने वाले हैं कि new time table, new routines, ठीक है। अब जैसे वुड्स डिस्पैच का एक जो स्टार्टिंग जिस चीज से हमने करी थी कि वुड्स डिस्पैच में एक प्रोविजन क्या था, एक प्रोविजन सिंपल सा ये था कि आपको प्राइमरी लेवल पे जो एजुकेशन है उसमें भी क्या करना है, चेंज लाना है, ठीक है। तो attempts were made to change the school education system. अब स्कूल एजुकेशन सिस्टम को समझ लिया है ब्रिटिश कॉलोनियल ऑफिसर्स ने, ठीक है, विलियम एडम की रिपोर्ट के बाद में। अब क्या करेंगे, अब वो चेंज लाएंगे। तो उन्होंने क्या चेंज लाया वो सारा सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। आई होप यहां तक चीजें समझ में आई है। किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask question in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.